HareKrishna. तभी हम भगवद गीता के अठारहवें अध्याय के अंतर्गत श्लोक संख्या बासठ पर विचार करेंगे। तमेव शरणं गच्छ सर्वभावेन भारत तत्प्रसादात् परां शांतिं स्थानं प्राप्स्यसि शाश्वतम। तो यहाँ पर भगवान कह रहे हैं तम एव शरणं गच्छ, उस उस ही की शरण में जाओ। किसकी शरण में? पिछले श्लोक में भगवान ने कहा था ईश्वरा सर्वभूतानां हृदय से अर्जुन तिष्ठति, कि सब प्राणियों के हृदय में ईश्वर निवास करते हैं। तमेव शरणम गच्छ, तो उसी ईश्वर की शरण में जाओ। सर्वभावेन भारत, सब प्रकार से, तत्प्रसादात पराम शांतिम, तो उनकी प्रसन्नता से परा शांति प्राप्त होगी। स्थानम प्राप्स्यसि शाश्वतम, और जीवन के अंत में शाश्वत स्थान प्राप्त होगा। अब हम सुनेंगे प्रभुपाद तात्पर्य में क्या लिखते हैं। श्रील प्रभुपाद की जय। अतएव जीव को चाहिए कि प्रत्येक हृदय में स्थित भगवान की शरण ले। इससे इस संसार के समस्त प्रकार के दुखों से छुटकारा मिल जाएगा। ऐसी शरण पाने से व्यक्ति ना केवल इस जीवन के सारे कष्टों से छुटकारा पा सकेगा, अपितु अंत में वह परमेश्वर के पास पहुंच जाएगा। वैदिक साहित्य में ऋग्वेद एक बाईस बीस दिव्य जगत तद्विष्णु परमं पदम के रूप में वर्णित है। चूंकि सारी सृष्टि ईश्वर का राज्य है, अतएव इसकी प्रत्येक भौतिक वस्तु वास्तव में आध्यात्मिक है, लेकिन परमं पदम विशेषतया नित्य धाम को बताता है, जो आध्यात्मिक आकाश या वैकुंठ कहलाता है। भगवत गीता के पंद्रहवें अध्याय में कहा गया है, सर्वस्य चाहम हृदय सन्निविष्टः, भगवान प्रत्येक जीव के हृदय में स्थित हैं। अतएव इस कथन की व्यक्ति अंतः स्थित परमात्मा की शरण ले का अर्थ है कि वो भगवान कृष्ण की शरण ले। कृष्ण को पहले ही अर्जुन ने परम स्वीकार कर लिया है। अर्जुन ने कृष्ण को भगवान तथा समस्त जीवों के परम धाम के रूप में स्वीकार कर रखा है। इसलिए नहीं कि ये उनका निजी अनुभव है, वरन इसलिए कि नारद, असित, देवल, व्यास जैसे महापुरुष इसके प्रमाण हैं। तो यहाँ पर प्रभुपाद का तात्पर्य समाप्त हुआ। अब हम सुनेंगे श्री भगवान ने कहा में इसकी कैसी व्याख्या हुई है।
पिछले श्लोक में श्री कृष्ण ने कहा था कि श्री कृष्ण ही सभी जीवों के हृदय में परमात्मा के रूप में स्थित हैं तथा वे ही अपनी माया के द्वारा सभी जीवों को इस भौतिक संसार में भटकाते हैं। उस समय अर्जुन के मन में इस प्रकार की जिज्ञासा उत्पन्न हुई। श्री कृष्ण ने बताया है कि यही परमात्मा के रूप में सभी प्राणियों के हृदय में रहकर अपनी माया के द्वारा सभी जीवों को भटका रहे हैं। ऐसी स्थिति में यदि मैं इनकी माया से छूटना चाहूँ तो मैं हाँ, श्री कृष्ण की शरण ले सकता हूँ। परंतु यदि मैं श्री कृष्ण की सेवा से बहुत विमुख हो चुका हूँ तथा यदि मुझे श्री कृष्ण की प्रत्यक्ष शरण लेने में लज्जा आ रही है तो मुझे क्या करना चाहिए? अंतर्यामी होने के कारण श्री कृष्ण अर्जुन के मन की जिज्ञासा को समझ गए। अतः उन्होंने इस श्लोक में बताया है, यदि व्यक्ति को श्री कृष्ण की प्रत्यक्ष शरण लेने में लज्जा का अनुभव हो रहा है तो उसे अपने हृदय में स्थित परमात्मा के रूप में श्री कृष्ण की शरण लेनी चाहिए। इस श्लोक में श्री कृष्ण की तीन अत्यंत महत्वपूर्ण शिक्षाएँ हैं, जिनकी हम क्रम पूर्वक चर्चा करेंगे। पहली अत्यंत महत्वपूर्ण शिक्षा, तुम उसी की सभी भावों में शरण लो। इस श्लोक में पहली शिक्षा के अनुसार शब्द हैं, तम एव शरणम गच्छ सर्वभावेन भारत। अर्थात हे भारत, तुम सभी प्रकार से उसी परमात्मा की शरण लो। तो यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि यदि हमें श्री कृष्ण के प्रति हुए अनेक अपराधों के कारण उनके शरण लेने में लज्जा आ रही है तो हमें अपने हृदय में स्थित परमात्मा के रूप में उनकी शरण लेनी चाहिए। भागवत के दसवें स्कंध के अंतर्गत अध्याय संख्या सोलह में वर्णन आता है कि जिस समय कालिया सर्प ने ईर्ष्या के कारण श्री कृष्ण के वक्ष पर डस लिया तथा अपनी कुंडली में पूरी तरह लपेट लिया, उस समय श्री कृष्ण उसके फणों पर नृत्य करते हुए उसके फणों को इस प्रकार कुचलने लगे कि वह अपने मुखों से तथा नथों से रक्त उगलने लगा। उस समय यद्यपि वो श्री कृष्ण को परमेश्वर समझ गया, परंतु उनके साक्षात शरण लेने में उसे अत्यंत लज्जा आ रही थी। अतः उसने श्री कृष्ण की शरण अपने हृदय के अंदर ली।
ऐसी स्थिति में श्री कृष्ण ने कालिया की पत्नियों के हृदय में कुछ ऐसी प्रेरणा उत्पन्न की कि उन्होंने कालिया को क्षमा करने के लिए श्री कृष्ण की प्रत्यक्ष शरण ली। तो यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं यदि अपराधी व्यक्ति श्री कृष्ण की प्रत्यक्ष शरण लेने में लज्जा का अनुभव करता है तो वह श्री कृष्ण की शरण अपने हृदय के अंदर स्थित परमात्मा के रूप में भी ले सकता है। तो यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि यदि व्यक्ति को, यदि व्यक्ति की श्री कृष्ण के प्रति श्रद्धा नहीं है तो वह अपने हृदय में स्थित परमात्मा की शरण ले सकता है। भागवत के सातवें स्कंध के अंतर्गत अध्याय संख्या पाँच में वर्णन आता है कि जिस समय प्रहलाद महाराज के अभक्त गुरुओं ने प्रहलाद महाराज से पूछा कि उन्हें श्री कृष्ण के प्रति भक्ति करने की उल्टी शिक्षा किसने दी, उस समय प्रहलाद महाराज ने यह उत्तर नहीं दिया कि उन्हें श्री कृष्ण की भक्ति करने की शिक्षा नारद जी ने दी है। यदि वे नारद जी का नाम लेते तो यह नारद जी की निंदा होती, क्योंकि उनके अभक्त गुरुओं ने निंदा करने के ही लिए पूछा था कि प्रहलाद महाराज को श्री कृष्ण की भक्ति करने की उल्टी शिक्षा किसने दी है। उस समय प्रहलाद महाराज ने उत्तर दिया कि जो परमात्मा सभी के हृदय में स्थित हैं, उन्होंने मुझे ये बुद्धि प्रदान की है। तो यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि यदि सामने वाला व्यक्ति श्री कृष्ण के प्रति ईर्ष्यालु है तो हमें उसे श्री कृष्ण के संबंध में कोई बात ना बताकर सभी प्राणियों के हृदय में स्थित परमात्मा की ही बात बतानी चाहिए। तो यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि यदि व्यक्ति श्री कृष्ण के तत्व को नहीं जानता है तो वह अपने हृदय में स्थित परमात्मा की शरण ले सकता है। भागवत के तीसरे स्कंध के अंतर्गत अध्याय संख्या इकतीस में वर्णन आता है कि जिस समय माता के गर्भ में स्थित बालक की अवस्था सात महीने की हो जाती है, उस समय वह अत्यंत कष्ट की अवस्था में अपने हृदय में स्थित परमात्मा के रूप में श्री कृष्ण की शरण लेता है। वो कहता है, मैं अपने कर्मों के द्वारा बंधा हुआ जीव उन परमेश्वर को नमस्कार करता हूँ जो यहाँ मेरे साथ हैं, किंतु जो अप्रभावित हैं और अपरिवर्तनशील है, किंतु हृदय में जिनका दर्शन किया जाता है। मैं उन्हें सादर नमस्कार करता हूँ। मैं अपने इस पंचभूतों से निर्मित भौतिक शरीर में होने के कारण परमेश्वर से अलग हो गया हूँ। क्योंकि ऐसे भौतिक शरीर से रहित होने के कारण परमेश्वर प्रकृति तथा जीव से परे हैं और उनका शरीर आध्यात्मिक है, अतः मैं उन्हें नमस्कार करता हूँ इति।
भागवत तीन इकतीस तेरह के तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद लिखते हैं। जीवात्मा कहता है, मैं परमेश्वर की शरण ग्रहण करता हूँ इति। फलतः स्वाभाविक रूप से जीवात्मा परमात्मा का आश्रित सेवक है। परमात्मा तथा जीवात्मा एक ही शरीर में बैठे हैं, जैसा कि उपनिषदों का कथन है, वे मित्र के रूप में बैठे हैं। एक तो कष्ट भोग रहा है और दूसरा कष्टों से सदा अलग है। शरीर होने के कारण जीव कलमशग्रस्त है और कष्ट उठाता है, किंतु इसका अर्थ ये नहीं है कि चूंकि परमात्मा भी उसके साथ है, इसलिए परमात्मा का भी भौतिक शरीर है इति। तो यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं यदि व्यक्ति श्री कृष्ण को भगवान के रूप में नहीं समझ पाता है तो वह श्री कृष्ण की शरण परमात्मा के रूप में भी ले सकता है। अब दूसरी अत्यंत महत्वपूर्ण शिक्षा, उसकी पर उसकी प्रसन्नता से तुम्हें दिव्य शांति प्राप्त होगी। इस श्लोक में दूसरी शिक्षा के अनुसार शब्द हैं तत्प्रसादात पराम शांतिम प्राप्स्यसि, अर्थात उसकी कृपा से तुम दिव्य शांति प्राप्त करोगे। इस श्लोक के तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद लिखते हैं, अतएव प्रत्येक जीव को चाहिए कि प्रत्येक हृदय में स्थित भगवान की शरण ले। इससे इस संसार के समस्त प्रकार के दुखों से छुटकारा मिल जाएगा इति। तो यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि जो व्यक्ति अपने हृदय में स्थित परमात्मा के रूप में श्री कृष्ण की शरण लेता है, वह दिव्य शांति प्राप्त करता है। भागवत के ग्यारहवें स्कंध के अंतर्गत अध्याय संख्या आठ में वर्णन आता है कि पूर्व काल में विदेह नगर में रहने वाली पिंगला नाम की वेश्या अपने घर के दरवाजे पर खड़ी होकर प्रतीक्षा करती रही कि कोई पुरुष उसके पास आएगा तथा उसे धन प्रदान करेगा, परंतु अर्धरात्रि तक कोई भी पुरुष उसके पास नहीं आया। उसने अत्यंत निराश होकर अपने हृदय में स्थित परमात्मा के रूप में श्री कृष्ण की शरण ली। उसने इस प्रकार गीत गाया, हाय, मैं अत्यंत मोहग्रस्त हूँ। मैं मूर्खता पूर्वक किसी तुच्छ व्यक्ति से विषय सुख की कामना करती हूँ। मैं इतने मूर्ख हूँ कि अपने हृदय में जो शाश्वत रूप से स्थित हैं और जो मुझे अत्यंत प्रिय हैं, उन परमेश्वर की मैंने सेवा छोड़ दी है। वे परमेश्वर सभी जीवों के स्वामी हैं तथा मुझे असली प्रेम तथा सुख देने वाले हैं और मेरे हृदय में ही हैं। उनको मैंने पूर्ण रूप से अनदेखा किया है।
मैं उन परमेश्वर की उपेक्षा, मैंने उन परमेश्वर की उपेक्षा की है जो मुझे सब कुछ दे रहे हैं, यहाँ तक कि मुझे अपना आध्यात्मिक स्वरूप भी देने वाले हैं। मैंने उन्हें छोड़कर अनेक पुरुषों से इंद्रिय तृप्ति का भोग करना चाहा है। अब मैं पूर्ण शरणागति का मूल्य चुकाकर उन्हें इस प्रकार मोल लेकर उनके साथ उसी प्रकार रमण करूंगी जिस प्रकार लक्ष्मी देवी करती हैं। अब मैं पूर्ण तुष्ट हूँ, अतएव मुझे जो कुछ स्वतः मिल जाएगा उसी से मैं अपना भरण पोषण करूंगी और उन्हीं परमेश्वर के साथ विहार करूंगी इति। तो यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि हृदय में स्थित श्री कृष्ण की परमात्मा के रूप में शरण लेने से हमें दिव्य शांति प्राप्त होगी। अब तीसरी अत्यंत महत्वपूर्ण शिक्षा, उसकी प्रसन्नता से तुम्हें नित्य धाम की प्राप्ति होगी। इस श्लोक में तीसरी शिक्षा के अनुसार शब्द हैं तत्प्रसादात स्थानम प्राप्स्यसि शाश्वतम, अर्थात उसकी प्रसन्नता से तुम नित्य धाम को प्राप्त करोगे। इस श्लोक के तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद लिखते हैं, ऐसी शरण पाने से व्यक्ति ना केवल इस जीवन के सारे कष्टों से छुटकारा पा सकेगा, अपितु अंत में वह परमेश्वर के पास पहुंच जाएगा। वैदिक साहित्य ऋग्वेद एक बीस बीस में दिव्य जगत तद विष्णु परमं पदम के रूप में वर्णित है। परमं पदम विशेषतया नित्य धाम का संकेत करता है, जो आध्यात्मिक आकाश या वैकुंठ कहलाता है इति। तो यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि यदि हम अपने हृदय में स्थित परमात्मा की शरण लेते हैं तो हमें श्री कृष्ण का नित्य धाम प्राप्त होता है। यह बात समझने की है कि परम सत्य को तीन प्रकार से जाना जाता है, ब्रह्म, परमात्मा तथा भगवान। जिस समय हम अपने आप को शरीर से अलग एक नित्य चेतन के रूप में समझ पाते हैं तो यह परम सत्य का प्रारंभिक ज्ञान है, जिसे गुह्य ज्ञान कहा जाता है। फिर हम जिस समय सभी के हृदयों में स्थित परमात्मा की अनुभूति करते हैं, उस समय परम सत्य के मध्यम ज्ञान में स्थित माने जाते हैं, जिसे गुह्यतर ज्ञान कहा जाता है। फिर जिस समय हम श्री कृष्ण के धाम की जानकारी प्राप्त करते हैं तथा उनके अवतारों के विषय में जानते हैं, उस समय हम परम सत्य के उत्तम ज्ञान में स्थित माने जाते हैं, जिसे गुह्यतम ज्ञान कहा जाता है। जो व्यक्ति परम सत्य के उत्तम ज्ञान में स्थित होता है, उसके लिए श्री कृष्ण गीता चार नौ में कहते हैं कि जो व्यक्ति श्री कृष्ण के जन्मों तथा कर्मों को दिव्य समझ लेता है, वो श्री कृष्ण के धाम में जाता है।
ये बात समझने की है कि जिस समय व्यक्ति अपने हृदय में स्थित परमात्मा की शरण लेता है, उस समय परमात्मा उसे किसी ऐसे साधु से मिला देते हैं जो उसे भगवान अर्थात श्री कृष्ण की भक्ति की दिशा दिखाता है। इस प्रकार वह श्री कृष्ण के गुणों में तथा उनके जन्म तथा लीलाओं में रसास्वादन करने लगता है तथा इस प्रकार इस जीवन के बाद वो वो श्री कृष्ण के नित्य धाम में जाता है। इस श्लोक के बंगाली पद्यानुवाद में श्रील प्रभुपाद लिखते हैं, ताहार चरण लौ सर्वतो शरण, प्रसाद है बे सर्व वांछित पूरन, परा शांति पावे आर शाश्वत ये स्थान, सर्व लाभ से प्रसादे दुख निवारण। यहाँ पर श्री कृष्ण अर्जुन से कह रहे हैं, सर्व लाभ से प्रसादे दुख निवारण, अर्थात हे अर्जुन, हृदय में स्थित परमात्मा की प्रसन्नता से व्यक्ति दुखों से छुटकारा पा जाता है। परंतु श्री कृष्ण का नित्य धाम प्राप्त करने के लिए व्यक्ति को मेरी शरण लेनी होती है, अतः तुम मेरी शरण लो। तो इस श्लोक में भगवान स्पष्ट बतला रहे हैं, क्या तम एव शरणम गच्छ, उसी की शरण में जाओ सब प्रकार से। लेकिन लोग कैसे मूर्ख हैं जो कि उन परमात्मा की शरण ना लेकर के हैं अपनी रक्षा हैं, चाहते हैं सामान्य व्यक्ति की शरण लेकर के। तो कोई बहुत धनी व्यक्ति होता है तो उसकी शरण लेकर के लोग सोचते हैं कि मेरी रक्षा हो जाएगी। कभी कोई अपने घर परिवार की शरण लेता है, मैं अपने घर परिवार के लोगों से घिरा हुआ हूँ तो मेरी शरण हो जाएगी। हैं तो कोई अपनी पत्नी की शरण लेता है, कोई अपने पुत्रों की शरण लेता है, कोई अपने माता पिता की शरण लेता है, लेकिन कौन रक्षा कर सकता है? हम्म? कहाँ शांति प्राप्त होगी? शांति नहीं प्राप्त होगी। तो जब तक कोई व्यक्ति शरण में नहीं जाता है, हृदय में स्थित हाँ, परमात्मा की शरण नहीं लेता है, तब तक हाँ, उसे शांति नहीं प्राप्त होगी। और अगर शांति प्राप्त होगी तो पराशांति प्राप्त नहीं होगी। सामान्य शांति तो प्राप्त होती है। कोई व्यक्ति अगर आ, कुछ दवाई ले लेता है तो कई प्रकार के ट्रैंक्विलाइजर आते हैं, तो उससे लोगों को शांति मिलती है। कोई नींद की गोली लेता है तो उसको नींद आती है, तो लोग इसी में ही सोचते हैं कि उनको शांति मिल गई, परंतु ये शांति है रहती नहीं है, ये शांति चली जाती है। लेकिन पराशांति ऐसी होती है जो कि कभी भी जाती नहीं है, हमेशा साथ रहती है।
और मृत्यु भी है उसकी शांति को नष्ट नहीं कर पाती। मृत्यु से भी उसको डर नहीं लगता और किसी प्रकार के दुख से भी वो विचलित नहीं होता। यम लब्ध्वा चा परम लाभम ना मन्यते ना मन्यते अधिकम तथा। तो जिसको प्राप्त करके इससे बड़ा कोई लाभ नहीं मानता। यस्मिन् स्थितो न दुखे न गुरु नापि विचार लेते। इसमें स्थित होकर के व्यक्ति बड़े भारी दुखों से भी विचलित नहीं होता है। तो इसे कहते हैं पराशांति। तो जो गीता में भगवान जिस पराशांति की बात करते हैं, वो पराशांति इस भौतिक संसार में किसी भी उपाय से नहीं मिल सकती। ना किसी दवाई के द्वारा मिल सकती है, ना किसी चिकित्सक के द्वारा मिल सकती है, ना कोई राजा है ऐसी शांति प्रदान कर सकता है। हम्म, तो इसलिए हमें क्या करना है, उन परमात्मा की शरण लेना है। लेकिन अगर हम श्री कृष्ण की सीधे शरण लें तब तो और भी अच्छा है, क्योंकि श्री कृष्ण ही के विस्तार परमात्मा है जो हृदय में है। तो हम अगर मंदिर में श्री कृष्ण की प्रत्यक्ष शरण लेते हैं, हैं और श्री कृष्ण को प्रणाम करते हैं, नमस्कार करते हैं, हाँ श्री कृष्ण कहते हैं मन मना भव मत भक्तो मदिया जी माम नमस्कुरु, मेरे में मन लगाओ, मेरे भक्त बनो, मेरी पूजा करो, मुझे नमस्कार करो, तो सबसे अच्छा है। परंतु यदि कोई व्यक्ति श्री कृष्ण के प्रति उसकी श्रद्धा नहीं है और वो सोचता है कि हिंदुओं के भगवान हैं, हैं या सोचता है कि ये सीमित भगवान हैं, हैं अगर उसके अंदर हैं ऐसे विचार आते हैं तो यहाँ पर श्री कृष्ण एक दूसरा उपाय भी बतलाते हैं कि वे श्री कृष्ण की शरण इस प्रकार से भी ले सकते हैं। जो सब प्राणियों के हृदय में स्थित परमात्मा है, मैं उनकी शरण लेता हूँ। तो इसमें फिर उसको लगता है कि हाँ मैं सही रास्ते पर हूँ, तो इस सबके हृदय में जो परमात्मा है, है ना, तो इस प्रकार से वो समझ पाता है कि हाँ ये परमात्मा जो है इतने शक्तिशाली हैं, इस सबके हृदय में निवास करते हैं। तो श्री कृष्ण की शक्ति को जो व्यक्ति नहीं समझ पाता है तो परमात्मा के रूप में भी कृष्ण की शरण ले सकता है। धन्यवाद। हरे कृष्णा।